हार फिक्स यूट्यूब नोट वर्किंग विट वाइफाई प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वावगर आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपका जो यूट्यूब है आपके एंड्रोइट फॉन पर काम नहीं करें वाइफाई की साथ ठीक आपको पूरा देखना है स्वाबल्यूयों को ठीक है तो प्रॉड्लम क्या क्या हो सकते वर्स तो क्या करना होगा सॉल्षिन यूट्यूब पे करना है या फिर आपके आपके मोबाइल पे तो आज किसी वीडियो पर हम discuss करेंगे वीडियो थोड़ा से लंबा हो सकते है solution थोड़ा से ज़्यादा हो सकते है लेकिन आप वीडियो को पूरा जरूर देखे वरना दोस्तों यहापर हो सकते कि आप कोई पार्ट जो मिस कर दे और वही आपका solution निकला तो आपका जो प्रॉ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें यह आपको online पैसा कमाना है तो description चेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले तो उस device पर जाना है जिससे आप Wi-Fi connection ले रहा है ठीक है तो यानिके आपको उस hotspot के जो sharing device उसमें जाना है उसके device पर जाके दोस्तों data connection वगरा को check करें ठीक है और उसका जो hotspot है उसको open कीजिए यहाँ पर जाके दोस्तों आप जो है चेक कीजिए उनका data limit पर use ठीक है data limit पर use अगर उसने यहाँ पर data limit set कर दिया ठीक है hotspot में तो दोस्तों जब वो data limit पहुंच जाएगा उसके बार आप use नहीं कर प देना है ठीक है तो आप सबसे पहले यह कर दीजिए डोनों डिवाइस को restart कीजिए और उसके बाद दोस्तों चला के देखे problem solve हो जाना चाहिए ठीक है तो उसका net अच्छा है फिर भी आपको problem हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पे आपको खुद का solution करना होगा डिवाइस पे अच्छे से उसका internet चल रहा है वाइफाइ कनेक्शन ओपेन हो चुका है कनेक्ट भी हो चुका है लेकिन YouTube नहीं चल रहा है तो दोस्तों आप क्या किजिगा डिसकनेक कर दीजे वाइफाइ कनेक्शन को ठीक है जाए आपने मोबाइल पे जिसमें आप YouTube चला रहा है जिसमें वाइफाइ से YouTube नहीं चल पर है उस मोबाइल पे जाए और उसमें जाके दोस्तों आपको करना क्या है सिस्टेम मेनेचमेंट को अपेंड करना है अपने वाइफाइ को फिक्स करना है उसके लिए आपको बेकावें रिसेट सेलेक करना होगा रिसेट नेट्रोक सेटिंग पर क्लिक करना है ठीक है तो इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेगा वाइफाइ का ओप्षिन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं तो इसको रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ट बढ़ देना है और उसके बाद रिसेट सेटिंग कर देना ह ठीक है तो यह हो गया नेट रोक सेटिंग रिसेट और यहाएं पर बेक कर लिए अगर आपको यह स्यंटिंग ढूनने में दिक्कत होते हैं तो सेटिंग का मददर लीज сх़ी ममें जाके ऐपको टाइब कर देना है रिसेट को विल जाएगा तो कर लीजी और उसके बाद दोस्तों सो यहाँ पर वे AMYot कर लीजागा उसके बाद चेक कर के देखिए wifi को बारा से कने कर के देखिए जोलब्ले माः आपका फीक्स हो जाएक भी इस्से प्रप्प्राप्लम होँ जाता है टो ठीक है अगर इससे भी प्रॉब्लेम सौल्फ नहीं हो रहा है तो दोस्ता आप वाइफाइ से जो अप्ले जोब चला कर के देखिए टीक है इनस्ता कशला के देखिए अगर सब कुछ काम कर नहीं सब कुछ काम कर रहा है ठीक है इंस्ता को आमीन आपके यूटूब को छोड़के ठीक है सब कुछ काम करें डिवाइस पर इंटरनेट कनेक्शन सिर्फ यूटूब पर प्रॉब्लम है तो दोस्तों क्या कीजिएगा प्लेश्टोर पर जाके एक बार करने से प्रॉब्लम क्रह defix होते है नहीं होते तो जाएफने मंवाइल के सेटिंग पर और स्क्रॉल्ल करके सिस्टेमारिक्ट मेनज्मेच्मेंट पर जा अवर आपने सेटिंग करें उसके लिए दोस्तों आपको बेक ह्पें पर जाना reset all setting कर देना है क्योंकि दोस्तों हमें पता नहीं है कि कौन सा setting के वज़े से हमारा YouTube नहीं चल रहा है ठीक है हमारे फोन पे तो reset all setting पर जाना है अपने mobile password बढ़ देना है और reset पर क्लिक करना है तो reset करती है आपका setting reset हो जागा ठीक है तो यह कर लिजे उसके बाद दोस्तों अग YouTube या फिर install app करके आपको option मिलेगा तो उसमें जाके दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूं तो आभी दोस्तों आपको नीचे जाना है नीचे तो नीचे जाके आपको YouTube open कर लेना है for stop करके ok करना है ठीक है internal storage पर जाईए clear data पर क्लिक करके ok कर दीजिए तो clear data users ठीक है कई device पर आपको restrict data users का option यहां पर मिलता है लेकिन अगर आपके पास भी वीवो का device है तो वीवो पर यह नहीं होते हैं ठीक है तो अगर आपके पास दूसरा डिवाइस जैसे के हो गया रेटमी वगरा तो इसमें आपको data users मिल जाएगा तो जाके data users को enable करें उसके ब तो mobile के software को update कर लिजिगा तो यह हो गया दोस्तों एक complete solution इसके बार आपको कोई भी डिकट कोई भी issue नहीं होगा by any chance अगर problem आ जाते हैं आपको तो आप factory reset के लिए जा सकते हैं या तो फिर आप हमें comment section पर comment करके थोड़ा से explain करके बता दिए बता दिए किस तरह का issue हो रहा ह ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही thanks for watching